Hello everyone, welcome back to Divine Sports. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Chennaiyin Fc के ISL 2022-23 के सीजन के लिए फुल एंड फाइनल स्क्वाड के बारे में। दो बार के ISL champions Chennaiyin FC का परफॉर्मेंस पिछले कुछ सीजन से उतना अच्छा नहीं रहा है, बट इस सीजन Chennaiyin Fc की टीम कुछ अलग दिखाई दे रही है। Chennaiyin Fc ने इस सीजन बहुत ही अच्छे टॉप क्वालिटी प्लेयर्स बुंदेसलीगा जैसे लीग से साइन किया है और कुछ एक दो अच्छे इंडियन एक्सपीरियंस प्लेयर्स को भी साइन किया है। तो आइए इस वीडियो में हम जानते हैं Chennaiyin Fc के ISL 2022-23 के सीजन के लिए फुल एंड फाइनल स्क्वाड के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमें इससे मोटिवेशन मिलता है इंडियन फुटबॉल और ISL से जुड़ी हर अपडेट की वीडियो बनाने में। सबसे पहले बात करते हैं कोच की। तो Chennaiyin Fc ने इस सीजन 47 वर्षीय जर्मनी मूल के थॉमस ब्रेडरिक को अपना हेड कोच अपॉइंट किया है। थॉमस ब्रेडरिक बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस कोच हैं और जर्मनी नेशनल टीम के लिए भी इन्होंने 8 मैचों में खेला हुआ है। गोलकीपर्स की बात करें तो Chennaiyin Fc के पास दो यंग गोलकीपर्स सामिक मित्र और देमास दबास हैं और इसके अलावा हीरो ISL में काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस गोलकीपर देवजीत मजुमदार हैं। डिफेंडर्स की बात करें तो इस सीजन Chennaiyin Fc ने दो फॉरेन डिफेंडर्स फॉलो डियाज ने, जो कि बुंदेसलीगा में FC Freiburg जैसे क्लब्स के लिए खेल चुके हैं, और एक ईरानियन डिफेंडर्स वफा हकमनेसी को साइन किया है। उसके बाद इंडियन डिफेंडर्स के रूप में Chennaiyin Fc के पास साजिद धोत, अजीत कुमार, लीजो फ्रांसिस और मोनोतोष चकलादार हैं। विंग्स बैक की पोजीशन पर Chennaiyin Fc के पास लेफ्ट बैक के रूप में नारायण दास और बालाजी गणेशन हैं और राइट बैक के रूप में रीगन सिंह और सलाम रंजन सिंह हैं। सेंट्रल मिडफील्ड की बात करें तो Chennaiyin Fc की सेंट्रल मिडफील्ड काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड है। इनके सेंट्रल मिडफील्ड में इनके कैप्टन अनिरुद्ध थापा जैसे टैलेंटेड प्लेयर्स हैं और इसके अलावा मोहम्मद रफ़ीक जैसे एक्सपीरियंस प्लेयर्स हैं और एक न्यू साइनिंग सौरव दास भी हैं और पिछले सीजन I league के emerging players of the season Jiteshwar Singh को भी इस सीजन Chennaiyin Fc ने साइन किया है। इसके अलावा एक और डोमेस्टिक मिडफील्डर सुहेल पासा भी हैं। इसके अलावा Chennaiyin Fc के पास एक और जर्मनी मूल के फॉरेन मिडफील्डर्स जूलियस ड्यूकर जैसे ऑलराउंड प्लेयर्स हैं जो कि मल्टीपल पोजीशन पर खेल सकते हैं। इसके बाद Chennaiyin Fc के पास दो और मिडफील्डर्स एडविन वांसपॉल और साजल बाग हैं। Chennaiyin Fc के पास केवल एक ही अटैकिंग मिडफील्डर है, रफाएल क्रिवेलारो। ब्राजीलियन मूल के रफाएल क्रिवेलारो बहुत ही अच्छे और क्रिएटिव प्लेयर्स हैं। हालांकि पिछले सीजन इंजरी के कारण ये पूरे ISL season से बाहर हो गए थे, बट इस सीजन Chennaiyin Fc ने इन्हें फिर से रिटेन किया है और Chennaiyin Fc के फैंस को इनसे काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें होंगी। विंग फॉरवर्ड्स की बात करें तो लेफ्ट विंग की पोजीशन पर Chennaiyin Fc के पास 31 वर्षीय घाना के प्लेयर्स क्वामे करी करी हैं जो कि स्ट्राइकर के रूप में भी खेल सकते हैं और एक इंडियन विंगर जॉनसन मैथ्यूज हैं और राइट विंग की पोजीशन पर Indian young players Ninthoi Meitei और विंसी बरेटो हैं और एक न्यू प्लेयर्स अलेक्जेंडर जेसुराज को भी Chennaiyin Fc ने इस सीजन FC Goa से साइन किया है। सेंटर फॉरवर्ड की बात करें तो Chennaiyin Fc के पास पीटर स्लिस्कोविच जैसे प्लेयर्स हैं जिन्हें बुंदेसलीगा जैसे लीग में खेलने का काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है और इसके अलावा रहीम अली जैसे यंग और टैलेंटेड स्ट्राइकर भी हैं। तो यही था Chennaiyin Fc का ISL 2022-23 के सीजन के लिए फुल एंड फाइनल स्क्वाड। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और इंडियन फुटबॉल और ISL से जुड़ी हर अपडेट के लिए हमारे चैनल Divine Sports को सब्सक्राइब करें।